बहुत समय पहले की बात है, पृथ्वी पर परिदेश की तीन छोटी परी बहनें रहती थी। उन तीनों का शरीर फूल से बना हुआ था, जिस वजह से सभी उन्हें छोटी फूल परियां कहती थी। एक दिन तीनों परी बहनें पृथ्वी पर घूम रही थी, तभी उनकी नज़र पृथ्वी पर रहने वाली गरीब अनाथ लड़कियों पर पड़ती है। उनकी लाचारी और दुख भरी जिंदगी देख तीनों बहनों की आंखों में आंसू आ जाते हैं।
ये बेचारी लड़कियां बहुत दुख भरी जिंदगी जी रही हैं, हमें इन सब की सहायता करनी चाहिए। हाँ, हमें इन सबको कोई हुनर सिखा देना चाहिए जिससे ये जीवन में अपना गुजारा कर सके। मेरे पास बहुत बढ़िया सुझाव है, हमें पृथ्वी पर एक क्लास खोलना चाहिए। उसके बाद हम गरीब लड़कियों को अपनी क्लास में अलग अलग तरह के जादुई हुनर सिखाएंगे।
फिर अगले दिन तीनों बहनें ढेर सारे फूल प्रकट करके उनसे एक सुंदर क्लास तैयार कर लेती हैं। उसके बाद तीनों बहनें सभी गरीब अनाथ लड़कियों को वहां इकट्ठी कर लेती हैं।
आज से हम तुम सभी को अपनी क्लास में तरह तरह के जादुई हुनर सिखाने वाली हैं। हमारी क्लास में जो भी लड़की फर्स्ट आएगी हम उसे एक विशाल जादुई फूल देंगे। उस फूल की शक्ति से वो कुछ भी कर सकती है।
ये सुनकर सभी लड़कियां खुश हो जाती हैं। लेकिन हम सबको सड़कों पर कचरा चुनकर अपना गुजारा करती हैं। अगर हम आपकी क्लास में पढ़ेंगी तो हमें कचरा चुनने का समय नहीं मिलेगा, जिससे हम खाना नहीं खरीद पाएंगी।
हाँ, भूखे पेट क्लास में हम कैसे पढ़ पाएंगे? खाने पीने की चिंता मत करो, हम तीनों बहनें तुम्हें रोज पेट भर स्वादिष्ट खाना खिलाएंगी।
बस फिर क्या था, ये सुनते ही सभी लड़कियां खुशी से उछल पड़ती हैं। फिर इस दिन से तीनों परी बहनें लड़कियों को क्लास में जादुई किताब से पढ़ाना शुरू कर देती हैं। इसी दौरान एक दिन गीतांजलि नाम की एक लड़की को इस बारे में पता चलता है। गीतांजलि बहुत ही लालची लड़की थी। उन तीनों बहनों का कहना है कि उनकी क्लास में जो लड़की फर्स्ट आएगी उसे वो विशाल जादुई फूल दे देंगी। बस एक बार किसी तरह जादुई फूल मुझे मिल जाए, उसके बाद मुझे दौलतमंद बनने से कोई नहीं रोक सकता। फिर अगले दिन गीतांजलि फटे पुराने कपड़े पहनकर उन परियों के सामने पहुंच जाती है। मैं बहुत गरीब हूँ, सालों पहले मेरे माता पिता मर गए। मेरे चाचा चाची मुझ पर बहुत अत्याचार करते हैं। दया करके आप तीनों मुझे अपनी क्लास में एडमिशन दे दीजिए ताकि छोटा मोटा जादू सीखकर मैं अपना गुजारा कर सकूं।
हाँ हाँ, आज से इन लड़कियों के साथ तुम भी हमारे यहाँ पढ़ना शुरू कर दो।
ये सुनकर गीतांजलि खुश हो जाती है। फिर अगले दिन से गीतांजलि भी दूसरी लड़कियों की तरह क्लास में पढ़ाई करने लगती है। देखते ही देखते कुछ ही महीने बीत जाते हैं और एग्ज़ाम का दिन आ जाता है। सभी लड़कियां ईमानदारी से एग्ज़ाम दे रही थी, लेकिन जादुई फूल के लालच में गीतांजलि एग्ज़ाम में बेईमानी करके फर्स्ट आ जाती है। मैं क्लास में फर्स्ट आ गई, अब मुझे जादुई फूल मिलेगा। गीतांजलि, मुझे पता है चीटिंग करके तुम फर्स्ट आई हो। हाँ, जादुई फूल के लालच में तुमने एग्जाम में चीटिंग की है। मैं तीनों परी बहनों को तुम्हारी सच्चाई बता दूंगी। अरे जा जा, अब तो रिजल्ट आ चुका है, कोई मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तीनों बहनें मुझे जादुई फूल दे देंगी। और ऐसे ही होता है, तीनों परी बहनें गीतांजलि को एक विशाल जादुई फूल दे देती हैं। ये तो गलत बात है, हम सब ने इतनी ईमानदारी से पढ़ाई की लेकिन हमें जादुई फूल नहीं मिला और इस धोखेबाज को बड़ी आसानी से जादुई फूल मिल गया।
हाँ, तूने सही कहा, अब ये इसका गलत इस्तेमाल करेगी।
दूसरी तरफ जादुई फूल पाकर गीतांजलि बहुत खुश होती है। अब मैं जादुई फूल की शक्ति से अपने लिए एक बड़ा बंगला और ढेर सारे नौकर मांगूंगी। फिर गीतांजलि जादुई फूल को जमीन पर रखकर उससे अपनी इच्छा मांगने लगती है, लेकिन अगले ही पल जादुई फूल के अंदर से एक काला फूल बाहर निकलकर गीतांजलि के सर पर आ जाता है, जिससे गीतांजलि पूरी तरह काली और बदसूरत हो जाती है। फिर अगले ही पल उस फूल के अंदर से एक बड़ा डंडा बाहर निकालकर गीतांजलि की पिटाई करने लगता है। अरे मेरे साथ ये क्या हो रहा है? अरे कोई बचाओ मुझे। तभी वहाँ तीनों छोटी परी बहनें आ जाती हैं।
तूने एग्जाम में चीटिंग की थी ना, इसीलिए तुझे ये सज़ा मिल रही है। जादुई फूल हमेशा सच्चाई और ईमानदार लोगों का साथ देता है। इससे पता चल गया कि तूने चीटिंग की थी, इसीलिए उसने तुझे बदसूरत बना दिया। अब तू जिंदगी भर इसी तरह बदसूरत बनी रहेगी।
मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ कर दो। मैं बदसूरत बनकर जीना नहीं चाहती, मुझे फिर से खूबसूरत बना दो।
अब बहुत देर हो चुकी है, तुझे ये सब पहले ही सोचना चाहिए था।
उसके बाद तीनों परी बहनें गीतांजलि को वहां से भगा देती हैं। फिर गीतांजलि अपने बुरे कर्मों पर अफसोस करते हुए वहां से चली जाती है। दूसरी तरफ तीनों परी बहनें ईमानदारी से फर्स्ट आई हुई लड़की को जादुई फूल दे देती हैं।
मायापुर नाम का एक बहुत ही सुंदर गांव था, जहां के लोग बहुत भोले भाले और सरल स्वभाव के थे।
गांव के पड़ोस में एक जंगल था जहां जूली नाम की जादूगरनी अपनी बेटी मोहिना के साथ रहती थी। देख बेटी, मैंने कल शक्ति से प्रार्थना करके एक जादुई मंगलसूत्र पाया है। जादुई मंगलसूत्र? हाँ, अगर कोई लड़का ये मंगलसूत्र किसी लड़की को पहना दे तो वो लड़का लड़की के पूरी तरह बस में हो जाएगा। ये तो बहुत अच्छी बात है माँ। इस मंगलसूत्र से मैं बहुत सारे लड़कों को अपना गुलाम बनाऊंगी और उनसे मनचाहा काम करवाऊंगी। हाँ बेटी, इस मंगलसूत्र से हम पृथ्वी के सभी लोगों को गुलाम बनाएंगे, उनसे काम कराएंगे और अमीर बन जाएंगे। तुम पड़ोस वाले मायापुर गांव जाओ, वहां के लड़कों को बहला फुसलाओ ताकि वो ये मंगलसूत्र तुम्हें गले में डाल दें और तुम्हारे गुलाम बन जाएं। मोहिना सुंदर कपड़े पहनती है, ढेर सारी लिपस्टिक लगाती है और मायापुर गांव की तरफ निकल पड़ती है। उधर गांव में लोग दिवाली के त्योहार में लगे हुए थे। बंटी आज अपने घर पेंट कर रहा था। हाय बंटी, कैसे हो?
ओ हाय करिश्मा, बताओ तो जरा मैंने कैसा पेंट किया है?
तुमने बहुत अच्छा पेंट किया है, तुम्हारा घर बहुत सुंदर लग रहा है। मैं तुम्हें ये बताने आई हूँ कि सोनम, मैं और अजय फूल बाग घूमने जा रहे हैं, क्या तुम भी चलोगे?
हाँ हाँ, मैं जरूर चलूंगा, चलो चलते हैं।
ठीक है, तुम नहा धोकर तैयार हो जाओ, बारह बजे निकलेंगे। बंटी जब नहाने धोने के बाद करिश्मा की घर की तरफ जा रहा था तो रास्ते में उसे जादूगरनी की बेटी मोहिना मिल गई। सुनो, क्या मुझे कुछ खाने को दोगे? मुझे बहुत भूख लग रही है।
तुम कौन हो? तुम्हें पहले यहाँ नहीं देखा।
मेरा नाम मोहिना है, मैं रामनगर के सबसे बड़ी अमीर व्यापार की बेटी हूँ। मैं अपने बॉयफ्रेंड के साथ घर से भाग आई थी, लेकिन मेरा बॉयफ्रेंड मुझे छोड़कर चला गया। बंटी मन ही मन में सोचता है,
इतनी सुंदर लड़की, वो भी रामनगर के अमीर व्यापारी की बेटी। अगर मेरी शादी उससे हो जाए तो मजा ही आ जाए।
बंटी मोहिना के सामने विवाह का प्रस्ताव रखता है। लो, मुझे ये मंगलसूत्र पहना दो, फिर मैं तुम्हारी हो जाऊंगी। बंटी मोहिना को जैसे ही मंगलसूत्र पहनाता है वो मोहिना के वश में हो जाता है। चल गधे, मुझे गोद में उठा और जंगल की तरफ ले चल। उधर करिश्मा, सोनम और अजय बहुत देर से बंटी का इंतजार कर रहे थे।
ये बंटी कहाँ रह गया? बारह बजने वाले हैं, हम लोग लेट हो जाएंगे।
मैं बंटी को देखने जा रहा हूँ, तुम लोग यहीं बैठना।
अजय बंटी को ढूंढने जाता है। रास्ते में उसे मोहिना मिल जाती है। सुनो, तुम मुझे कुछ खाने को दोगे क्या? मुझे बहुत भूख लग रही है।
तुम कौन हो और यहाँ क्या कर रही हो?
मेरा नाम मोहिना है, मैं रामनगर के सबसे अमीर व्यापारी की बेटी हूँ। मैं अपने बॉयफ्रेंड के साथ घर से भाग गई थी, लेकिन मेरा बॉयफ्रेंड मुझे छोड़कर चला गया। इस तरह मोहिना अजय को भी अपने जाल में फंसा लेती है। अजय उसे मंगलसूत्र पहनाता है और उसके वश में हो जाता है। करिश्मा और सोनम बहुत परेशान हो रही थी क्योंकि अब अजय भी गायब हो चुका था। ये दोनों कहाँ चले गए? हमें इन्हें जाकर ढूंढना चाहिए। करिश्मा और सोनम अजय और बंटी को ढूंढने निकलते हैं। उन्होंने देखा कि एक सुंदर लड़की रास्ते पर जा रही है और लड़कों को रोककर उनसे बातें कर रही है। अजय और बंटी भी इसी रास्ते से गुजरे होंगे, उन्हें भी ये लड़की मिली होगी। कहीं ये लड़की कुछ गड़बड़ तो नहीं कर रही? हमें इसकी बातें सुननी चाहिए। करिश्मा और सोनम एक पेड़ के पीछे छुप जाते हैं। वो मोहिना की बातें सुनते हैं। मोहिना झूठ बोलकर लड़कों को अपने गले में मंगलसूत्र डालने के लिए बहला फुसला रही थी। गांव के एक और लड़के ने मोहिना के गले में मंगलसूत्र डाला। मोहिना जब उसे जंगल की तरफ ले जाने लगी तो करिश्मा और सोनम मोहिना का पीछा किए। वो दोनों मोहिना का पीछा करते करते उसकी गुफा तक पहुंच गए। उन्होंने देखा कि अजय और बंटी वहीं पर मौजूद हैं। ये लड़की जरूर लड़कों को कोई जादू कर रही है। मुझे तो उस मंगलसूत्र में कुछ गड़बड़ लग रही है। वो लड़कों से मंगलसूत्र अपने गले में डलवा रही है। हमें उस मंगलसूत्र का जादू तोड़ना होगा। करिश्मा और सोनम भागकर घर जाते हैं। वो दोनों लड़कों की तरह कपड़े पहनते हैं और फिर मोहिना की गुफा में जाते हैं।
सुनो मोहिना, हमें भी तुमसे शादी करनी है।
अच्छा, ये लो मंगलसूत्र, मुझे पहना दो। मोहिना जैसे ही करिश्मा के हाथ में मंगलसूत्र देती है, करिश्मा उस मंगलसूत्र को तोड़ देती है।
मंगलसूत्र के टूटते ही मंगलसूत्र का जादू खत्म हो जाता है और सारे लड़के होश में आ जाते हैं। सुनो लड़कों, ये दोनों जादूगरनी है। इन्होंने इस मंगलसूत्र के जरिए तुम लोगों को अपने बस में कर लिया था। ये तुम्हें अपना गुलाम बनाना चाहती थी। सभी लड़के मिलकर मोहिना और उसकी माँ को जला देते हैं। दोनों जलकर भस्म हो जाते हैं। चलो दोस्तों, अब सब कुछ ठीक हो गया है, हम लोग फूल बाग घूमने चलते हैं। बिजलीपुर नाम के गांव में मर्जीना नाम की लड़की अपनी बूढ़ी दादी के साथ रहती थी। एक दिन मर्जीना देखती है कि उसकी दादी घर के पीछे बने सूखे कुएं के अंदर उतरकर उसकी खुदाई कर रही थी। ये देख मर्जीना को बड़ा ताज्जुब होता है और वो अपनी दादी के पास जाकर उनसे पूछती है, दादी आप इस कुएं में खुदाई क्यों कर रही हैं? ये सुनते ही मर्जीना की दादी कुएं से बाहर निकल आती है और मर्जीना को उस कुएं का राज बताती है। सुनो बेटी, ये कुआं साधारण कुआं नहीं है। इस कुएं के अंदर दूसरी दुनिया में दाखिल होने का एक खुफिया रास्ता बना है। ये आप क्या कह रही है दादी? क्या सच में इस धरती के नीचे दूसरी दुनिया मौजूद है? लेकिन ये कैसे हो सकता है? मर्जीना की दादी उसके सर पर हाथ फेरते हुए कहती है, ये दुनिया पूरी अजीबोगरीब रहस्यों से भरी है, जिसे समझ पाना हम इंसानों की बस की बात नहीं है। अब चलो यहाँ से, रात बहुत हो गई है। उसके बाद मर्जीना अपनी दादी के साथ घर के अंदर चली जाती है, लेकिन दूसरी तरफ पेड़ के पीछे छुपा कालिया नाम का एक आदमी उन दोनों की बात सुन लेता है।
आखिरकार आज इस बुढ़िया ने दूसरी दुनिया तक पहुंचने का राज बता ही दिया, अब मजा आएगा।
कालिया वहां से चला जाता है। अगले दिन मर्जीना की दादी फिर से उस कुएं की खुदाई शुरू कर देती है। अरे दादी, ये आप फिर से क्यों कुआं खोद रही हैं?
दरअसल इस कुएं की खोज तुम्हारे दादाजी ने की थी, लेकिन फिर एक दिन खुदाई करते करते वो अचानक गायब हो गए।
ये सुनते ही मर्जीना चौंक जाती है। ओ समझ गई, आपको लगता है कि दादाजी उस कुएं के जरिए दूसरी दुनिया में चले गए हैं।
मुझे लगता नहीं, बल्कि मुझे पूरा यकीन है बेटी।
कि तुम्हारे दादाजी दूसरी दुनिया में जाकर किसी मुसीबत में फंस गए हैं।
अगर ऐसी बात है दादी तो फिर मैं आज ही इस कुएं को पूरी तरह खोदकर दूसरी दुनिया में दाखिल हो जाऊंगी। इतना कहकर मर्जीना बाजार से खुदाई करने वाली एक बड़ी मशीन ले आती है। फिर काफी देर खुदाई करने के बाद मर्जीना दूसरी दुनिया के दरवाजे तक पहुंच जाती है। मर्जीना बिना देर किए अपने दादी के साथ उस दरवाजे को खोलकर उस पार चली जाती है। लेकिन तभी कालिया वहां आ जाता है और उन दोनों के पीछे पीछे वो भी दूसरी दुनिया में पहुंच जाता है। दूसरी तरफ दूसरी दुनिया का नज़ारा देख मर्जीना और उसकी दादी बहुत खुश हो जाते हैं। अरे वाह, देखो दादी, ये दुनिया कितनी सुंदर है और यहाँ के लोग भी बहुत अच्छे लग रहे हैं। मुझे पूरा यकीन है दादाजी हमें जल्द मिल जाएंगे। थोड़ी देर खोजबीन के बाद मर्जीना की दादी देखती है कि मर्जीना के दादाजी एक टेलर की दुकान पर बैठे कपड़े सी रहे हैं। मर्जीना की दादी फौरन मर्जीना को लेकर उस दुकान में पहुंच जाती है। मर्जीना के दादा दादी एक दूसरे से मिलकर बहुत खुश होते हैं। तभी दुकान का मालिक आकर कहता है,
हमारे दादाजी बहुत ही नेक और ईमानदार इंसान हैं, इसीलिए मैंने इन्हें अपने यहाँ काम पर रखा है। ये हमेशा कहते थे कि एक दिन इनकी पोती इन्हें लेने ज़रूर आएगी, क्योंकि दूसरी दुनिया का दरवाज़ा हमेशा के लिए बंद हो गया था, इसीलिए वापस ये नहीं जा सकते थे।
मेरे दादाजी का ख्याल रखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया अंकल। वो लोग बात कर ही रहे थे कि तभी वहां कुछ लोगों की जोर से चिल्लाने की आवाज सुनाई देती है।
पकड़ो पकड़ो, चोर चोर, देखो कोई भागने ना पाए।
मर्जीना देखती है कि कुछ लोग कालिया को पकड़कर उसकी पिटाई कर रहे हैं।
अरे नहीं नहीं, मुझे छोड़ दो, मुझसे गलती हो गई। मैं कभी दोबारा चोरी नहीं करूंगा और ना ही इस दुनिया में कभी लौट कर आऊंगा।
अरे ये तो कालिया चोर है, इसका मतलब ये हमारा पीछा कर रहा था। उसके बाद मर्जीना उन लोगों से माफी मांगकर कालिया को बचा लेती है। फिर वो सभी वापस अपनी दुनिया में आ जाते हैं। कालिया भी वापस अपने घर चला जाता है। मर्जीना के दादाजी अपनी थैली खोलकर उसमें से ढेर सारे सोने के पॉपकॉर्न निकालते हैं। ये क्या है दादाजी?
बेटी, ये जिस तरह हमारे यहाँ नोट चलते हैं उसी तरह उस दुनिया में सोने के पॉपकॉर्न चलते हैं। लोग सोने के पॉपकॉर्न देकर चीज़ें खरीदते हैं और बेचते हैं। मैंने इतने साल उस दुकान में काम करके इतने सारे सोने के पॉपकॉर्न कमाए हैं। आज से ये सब तुम्हारे हैं।
इस तरह वो अमीर हो जाते हैं और हंसी खुशी अपनी जिंदगी बिताने लगते हैं। तो आपने देखा फ्रेंड्स, सोने के पॉपकॉर्न की कहानी। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि ईमानदारी और सच्चाई हर जगह इंसान के काम आती है। अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक करें और हमारे चैनल Chotu T V को सब्सक्राइब भी कर लें। और हाँ दोस्तों, हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कहानी कैसी लगी। हेलो फ्रेंड्स, आज मैं जो आपको कहानी सुनाने जा रही हूँ ये कहानी है भूतिया बैग की। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं भूतिया बैग की कहानी। कुंती और समाया एक ही कॉलेज में पढ़ते थे। दोनों चंगू नाम के एक लड़के से प्यार करती थी। चंगू, आज कॉलेज के बाद मेरे साथ हॉन्टेड हाउस घूमने चलोगे? केवल तुम और मैं और कोई नहीं, बहुत मजा आएगा। तभी वहाँ समाया आ जाती है और कहती है, कॉलेज के बाद चंगू वो सड़ियल हॉन्टेड हाउस घूमने नहीं जाएगा, वो मेरे साथ वाटर पार्क जा रहा है। मैं अपनी बैग में चंगू के लिए नया ड्रेस लेकर आई हूँ और मेरे लिए भी एक नया ड्रेस। समाया चंगू को लेकर कैंटीन में चली जाती है। कुंती कहती है, इस समाया कमीनी ने छोटे छोटे कपड़े पहनकर चंगू को अपने बस में कर लिया है। मैं इसका बैग चुरा लूंगी, फिर देखते हैं वो वाटर पार्क कैसे जाएंगे। समाया कैंटीन में चंगू से बातें करने में बिजी थी और उसने अपना बैग बराबर वाली चेयर पर रखा हुआ था। कुंती चुपके से समाया का बैग उठा लेती है और जंगल में फेंक देती है। कुछ देर बाद समाया को अपने बैग का ध्यान आता है। मेरा बैग, अरे मेरा बैग कहाँ गया? यही तो रखा था मैंने। समाया पूरे कैंटीन में अपना बैग ढूंढती है लेकिन उसे कहीं नहीं मिलता। तभी समाया की एक क्लासमेट कंचन समाया के पास आती है और कहती है, मैंने कुंती को तुम्हारे बैग के साथ जंगल की तरफ जाते हुए देखा था।
उस कलमुही ने मेरा बैग जरूर जंगल में फेंक दिया होगा। समाया जंगल में अपना बैग ढूंढने जाती है। उधर जंगल में बुसैला चुड़ैल भूतों की कॉलेज से लौट रही थी। वो अपना बैग एक पेड़ के पास रख देती है और टॉयलेट करने चली जाती है। समाया जब जंगल पहुंचती है तो उसकी नज़र चुड़ैल की भूतिया बैग पर पड़ जाती है। समाया का बैग और चुड़ैल का बैग ऊपर से दिखने में बिल्कुल एक जैसे थे। समाया चुड़ैल के बैग को अपना बैग समझकर उठा लेती है और अपने घर चली जाती है। वो घर जाकर सो जाती है और रात के नौ बजे उठती है। खाना खाने के बाद वो अपना बैग खोलकर देखती है। बैग में तीन खोपड़ियां निकलती हैं। समाया डर जाती है। लगता है ये किसी चुड़ैल का बैग है, ये तो मेरा बैग नहीं है। खोपड़ियों में से आवाज आती है,
हम तीन खोपड़ियां तीन ख्वाहिशें पूरी कर सकती हैं।
इन खोपड़ियों से मैं कुंती को मजा चखाऊंगी। सबसे पहले तो उसके चंगू से दोस्ती तुड़वाऊंगी। हे खोपड़ी, कुंती और चंगू की दोस्ती तोड़ दो। एक खोपड़ी उड़ती हुई जाती है और कुंती में समा जाती है। अगले दिन कुंती कॉलेज जाती है तो चंगू से कहती है, ए चंगू, तेरा मुंह गधे की तरह है, तेरे बाल कुत्ते की पूंछ की तरह है, तू गवार और उल्लू का पट्ठा है।
तुम कितनी बदतमीज हो कुंती, मुझे कभी बात मत करना। आज से मेरी तुम्हारी दोस्ती खत्म।
चंगू, ये सब मैंने नहीं बोला, मुझसे किसी ने बुलवाया है।
चल हट, निकल ले यहाँ से, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी।
कुंती कैंटीन में चली जाती है। तभी समाया भूतिया बैग से दूसरी खोपड़ी निकालकर उसे आदेश देती है, हे खोपड़ी, कुंती का पूरा मुंह काला हो जाए और वो बदसूरत बन जाए। दूसरी खोपड़ी कैंटीन में जाकर अपना जादू दिखाती है। कुंती का सारा मुंह काला हो जाता है और वो बदसूरत हो जाती है। अरे ये क्या हो गया, मैं इतनी काली कैसे हो गई? कैंटीन में सभी लोग कुंती को देखकर खूब हंसने लगते हैं। अब इस चंगू को भी मजा चखाने का टाइम आ गया है। हमेशा उस कुंती से चिपका रहता है। समाया भूतिया बैग से तीसरी खोपड़ी निकालती है और उसे आदेश देती है, हे खोपड़ी, चंगू अपनी पैंट में सुसु कर ले। समाया क्लास में बैठकर खोपड़ी को आदेश दे रही थी। कंचन खिड़की से ये सब कुछ देख लेती है।
वो कुंती को जाकर सब कुछ बता देती है। उधर चंगू अपनी दोस्तों के साथ खड़ा था, तभी तीसरी खोपड़ी वहां आकर अपना जादू दिखाती है। चंगू अपनी पैंट में सुसु कर लेता है। उसकी पैंट गीली देखकर उसके दोस्त उसकी खूब हंसी बनाते हैं।
देखो देखो, चंगू ने अपनी पैंट में सुसु कर ली।
तभी वहां कुंती पहुंचती है और कहती है, चंगू ये सब समाया करवा रही है, कंचन ने मुझे बताया है, उसने सब देखा है। कुंती और चंगू समाया के पास जाते हैं। कुंती कहती है, ये तुमने अच्छा नहीं किया समाया, तूने भी अच्छा नहीं किया, तूने मेरा बैग चुरा कर जंगल में फेंक दिया, वो मुझे आज तक नहीं मिला।
कुंती, तुम्हारी भी गलती है, तुमने समाया का बैग नहीं चुराना चाहिए था। और समाया, अगर कोई हमारे साथ बुरा करे तो ज़रूरी नहीं हम भी उसके साथ बुरा करें। चलो अब एक दूसरे से माफ़ी मांग लो।
समाया और कुंती एक दूसरे से माफी मांग लेते हैं और वो फिर तीनों आपस में दोस्ती बनाकर खुशी खुशी रहने लगते हैं। तो आपने देखा फ्रेंड्स भूतिया बैग की कहानी। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि कोई हमारे साथ बुरा करे तो ज़रूरी नहीं कि हम भी उसके साथ बुरा करें। दूसरों का बुरा व्यवहार देखकर अपना अच्छा व्यवहार नहीं छोड़ना चाहिए। अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक करें और हमारे चैनल Chotu T V को सब्सक्राइब भी कर लें। और हाँ दोस्तों, हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कहानी कैसी लगी। हेलो फ्रेंड्स, आज मैं जो आपको कहानी सुनाने जा रही हूँ ये कहानी है जादुई हल्दी के लेप की। चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं जादुई हल्दी के लेप की कहानी। किसी समय मंगल ग्रह पर मंगोला नाम का एक खूबसूरत शहर हुआ करता था। वहां नताशा नाम की एक लड़की अपने परिवार के साथ रहती थी। नताशा के पिताजी एक यू एफ ओ पायलट थे। नताशा कभी-कभी अपने पिताजी का यू एफ ओ लेकर अंतरिक्ष की सैर पर निकल जाया करती थी। सुनिए जी, मैंने आपसे कितनी बार कहा है, इस तरह नताशा को यू एफ ओ की चाबी मत दिया करें, वो सारा दिन अंतरिक्ष में घूमती रहती है।
नताशा हमारी इकलौती बेटी है, हमें उसकी हर ख्वाहिश पूरी करनी चाहिए। देख लेना, एक दिन मेरी बेटी मेरा नाम रोशन करेगी।
पता नहीं वो दिन कब आएगा।
इतना कहकर नताशा की माँ किचन में खाना बनाने चली जाती है। इस तरह वो तीनों अपनी जिंदगी में बहुत खुश थे। लेकिन तभी एक दिन अचानक नताशा के पिताजी का यू एफ ओ क्रैश हो जाता है और उन्हें मंगल ग्रह के बड़े हॉस्पिटल में एडमिट करा दिया जाता है। डॉक्टर अंकल, अब मेरे पिताजी की तबीयत कैसी है और वो कब तक ठीक हो जाएंगे? देखो बेटा, हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन तुम्हारे पिताजी के जख्मों पर हमारी दवाइयों का कोई असर नहीं हो रहा है। तुम्हारे पिताजी के जख्मों को ठीक करने के लिए हमें जादुई हल्दी का लेप की ज़रूरत है, जो सिर्फ पृथ्वी पर मिलता है। नताशा और उसकी माँ मंगल ग्रह के दूसरे पायलटों से गुजारिश करते हैं कि वो पृथ्वी पर जाकर जादुई हल्दी का लेप ले आए, लेकिन मंगल ग्रह के सभी पायलट पृथ्वी पर जाने से इनकार कर देते हैं। ये देख नताशा की माँ रोने लगती है। तभी नताशा कहती है, तुम फिक्र मत करो माँ, मैं पिताजी को कुछ नहीं होने दूंगी। मैं पृथ्वी पर जाकर हल्दी का लेप जरूर लेकर आऊंगी। अगले दिन नताशा एक यू एफ ओ में बैठकर पृथ्वी की ओर निकल पड़ती है, लेकिन जैसे ही वो पृथ्वी पर पहुंचती है कि तभी पृथ्वी की गर्म वातावरण के कारण उसका यू एफ ओ क्रैश हो जाता है और नताशा एक खेत में जाकर गिरती है। वही खेत पर काम कर रहा रौनक नाम का एक लड़के की नजर नताशा पर पड़ती है और वो भागकर उसके पास आ जाता है।
सुनो, तुम्हें कहीं चोट तो नहीं लगी? तुम कौन हो और कहाँ से आई हो?
नताशा रौनक को सारी बात बताती है।
तुम चिंता मत करो, हम लोग खानदानी जादूगर हैं। मैं अपने दादाजी से कहकर तुम्हारे पिताजी के लिए जादुई हल्दी का लेप बनवा दूंगा और तुम्हारे यू एफ ओ को भी ठीक करा दूंगा।
रौनक की बात सुनकर नताशा बहुत खुश हो जाती है और उसके प्यार में पड़ जाती है, क्योंकि रौनक एक बहुत ही खूबसूरत नौजवान था। रौनक दिन भर मेहनत करके नताशा के यू एफ ओ को ठीक कर देता है। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, तुम पृथ्वी के लोग कितने अच्छे हो। उसके बाद नताशा जादुई हल्दी का लेप लेने रौनक के साथ उसके घर चली जाती है, लेकिन तभी रात में दो चोरों की नजर खेत में खड़ी नताशा की यू एफ ओ पर पड़ती है।
देखो बॉस, यहाँ तो एक यू एफ ओ खड़ा है, अगर हम इसे चुरा कर बेच दें तो हम अमीर बन जाएंगे।
हाँ तुम ठीक कहते हो, चलो काम पर लग जाते हैं, इसे चुरा कर यहाँ से ले चलते हैं।
दोनों चोर नताशा की यू एफ ओ को चुरा लेते हैं। अगले दिन सवेरे नताशा यू एफ ओ के पास आती है। अरे नहीं, किसी ने मेरा यू एफ ओ चुरा लिया, अब मैं वापस मंगल ग्रह कैसे जाऊंगी, मैं क्या करूं? ये देखकर रौनक फौरन अपने घर में रखे जादुई गोले को उठा लेता है और उस गोले में देखकर दोनों चोरों का पता लगा लेता है।
मुझे उन दोनों चोरों का पता चल गया है, चलो चलकर उन्हें सबक सिखाते हैं।
दूसरी तरफ दोनों चोर नताशा की यू एफ ओ को एक अमीर आदमी को बेच रहे थे कि तभी रौनक और नताशा वहां पहुंच जाते हैं।
रुक जाओ, इसे चुराने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? अरे बॉस, हम तो रंगे हाथों पकड़े गए, चलो यहाँ से भाग चलते हैं वरना ये हमें पुलिस के हवाले कर देंगे।
दोनों चोर जैसे ही भागने लगते हैं कि तभी रौनक एक मंत्र पढ़कर उन्हें रस्सी से बांध देता है और अपने गांव की जेल में बंद कर देता है और साथ ही अपने दादाजी से बनवाया हुआ जादुई हल्दी का लेप नताशा को दे देता है। मेरी मदद करने के लिए तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया।
कोई बात नहीं, मेरे माता पिता ने बचपन से ही मुझे हमेशा दूसरों की मदद करना सिखाया है। अब तुम जाओ, तुम्हारे पिताजी तुम्हारा इंतजार कर रहे होंगे।
इस तरह नताशा जादुई हल्दी का लेप ले जाकर अपने पिताजी को ठीक कर देती है। फिर कुछ दिनों के बाद नताशा पृथ्वी पर वापस आती है और रौनक से शादी कर लेती है। फिर दोनों मिलकर खुशी खुशी अपनी जिंदगी बिताने लगते हैं। तो आपने देखा फ्रेंड्स, जादुई हल्दी के लेप की कहानी। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें नताशा की तरह वक्त पड़ने पर हर मुसीबत का बिना घबराए सामना करना चाहिए। अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक करें और हमारे चैनल Chotu T V को सब्सक्राइब भी कर लें। और हाँ दोस्तों, हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कहानी कैसी लगी।